चलिए दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपको अपने चैनल में। तो दोस्तों, इस चैनल पे मैं आपको बताना चाहता हूँ, जो अगर आप BN mandal university के स्टूडेंट हैं, छात्र हैं, और अगर आप पार्ट टू में इस बार एग्ज़ाम फॉर्म भरने वाले हैं तो आपके लिए वीडियो बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाले हैं। वीडियो पे आप बने रहें। तो मैं आपको आज बताने वाला हूँ, अगर आप BN mandal university से हैं तो आप, आपको यहाँ तक तो पता चल गया होगा जो आपका जो है एग्ज़ाम फॉर्म भरने का डेट भी निकल गया है। और अब जो मेन डाउट आता है वो आपको एग्ज़ाम फॉर्म किस तरह से भरना होगा, आपको कॉलेज में जाके भरना होगा या ऑनलाइन भरना होगा। ये दो समस्याएँ हम सबके पास सामने आ रही है जो हमें एग्ज़ाम फॉर्म किस तरह से भरना है, कॉलेज में जाके भरूँ या ऑनलाइन जाके भरूँ। अगर ऑनलाइन जाके भरूँ तो पेमेंट कहाँ पे करना है, कॉलेज में करना है या ऑनलाइन करना है। तो ये सारी दुविधा जो है सभी स्टूडेंट के मन में आ रहा है, आपके भी मन में आ रहा होगा, तभी आप इस वीडियो पे आए हुए हैं। तो ये सारी जानकारी मैं आपको देने वाला हूँ, सारे डाउट मैं आपको आज क्लियर कर दूंगा, तो आप इस वीडियो पे बने रहें। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, जो ऑल ये पार्ट टू का जो एग्ज़ाम का फॉर्म है उसमें जो आपको डॉक्यूमेंट सब अपलोड करना होगा वो सारा जो होगा वो आपको ऑनलाइन ही अपलोड होगा और आपको ऑनलाइन ही उसका रिसीविंग मिलेगा। तो उसके लिए दोस्तों आपको एक वेबसाइट पे आना होगा, bnmu umis dot in पे इस वेबसाइट पे आना होगा। आपको गूगल में जाके सर्च करना होगा bnmu umis dot in, ये आपको गूगल में जाके सर्च करना है। इसका लिंक जो है मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से भी डायरेक्ट इस पोर्टल पे आ सकते हैं। यहाँ पे जैसे ही आप आएंगे तो आपको यहाँ पे स्टूडेंट लॉगिन का दो ऑप्शन दिया जाएगा, जिसमें आपको जो है एप्लीकेशन नंबर और पासवर्ड दिया जाएगा। अब आप कहेंगे जी आपको कहाँ से मिलेगा, तो दोस्तों आपको याद होगा जो आपने पार्ट वन में एग्ज़ाम जो दिए होंगे, एग्ज़ाम के समय पार्ट वन में जो एडमिशन के समय में जो आपने ऑनलाइन जो एडमिशन हुआ था उस समय आपको आईडी पासवर्ड मिला हुआ था और वही पासवर्ड से आप देख सकते हैं, या नहीं तो आपको मेल आईडी पे भी आपको पासवर्ड यूनिवर्सिटी के द्वारा भेज दिया होगा, जो आपने मोबाइल नंबर या मेल आईडी उसमें रजिस्टर्ड कराया होगा पार्ट वन के समय में, तो उस पर जो है आपको ये एप्लीकेशन नंबर और पासवर्ड आपको सेंड कर दिया गया होगा। तो आप अपना मेल आईडी को चेक कर लें या मोबाइल मैसेज को चेक कर लें, ये आपको अगर आया होगा तो आप उससे इसको लॉगिन कर लेंगे। यहाँ पे कैप्चा डाल के यहाँ पर एप्लीकेशन आईडी और पासवर्ड वो आपको मेल पे आ गया होगा, वो आप चेक कर लेंगे, वहाँ से आपको इसको लॉगिन कर लेना है। जैसे ही आप इसको लॉगिन करेंगे, लॉगिन करने के बाद आपको जो नेक्स्ट आएगा वो आपको कुछ इस तरह से देखने को मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, आपको कुछ इस तरह से देखने को मिलेगा। इसमें आपको एक ऑप्शन आएगा एग्ज़ाम फॉर्म का, ठीक है दोस्तों। आप जैसे ही खोलेंगे वो आपको एग्ज़ाम फॉर्म का ऑप्शन आएगा, उसमें आप देखेंगे आपको यहाँ पे डिग्री का वहाँ पे दिखाएगा आपको कौन सा डिग्री में है, पार्ट वन का आपका सारा डिटेल यहाँ पे दिखाएगा। और उसके बाद साइड में आपको जो यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा एग्ज़ाम फॉर्म भरने का। यह दोस्तों यहाँ पे एक ऑप्शन शो करेगा एग्ज़ाम फॉर्म भरने का ऑप्शन यहाँ पे शो करेगा। तो यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, आपको अगर यहाँ पे एग्ज़ाम फॉर्म नहीं शो कर रहा है भरने के लिए तो आपको क्या है तो यहाँ पे बहुत सारी समस्या हो सकती है, इसके लिए आप कॉलेज से पता कर लें। तो यहाँ पे अगर आपको एग्ज़ाम फॉर्म भरने का ऑप्शन नहीं शो कर रहा है तो तो आप अगर आपके में यहाँ पे एग्ज़ाम फॉर्म भरने का ऑप्शन शो कर रहा है तो आप सिंपली यहाँ पे क्लिक करेंगे। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको ये दूसरे पेज में आपको रिडायरेक्ट करेगा। वहाँ पे आपको एग्ज़ाम फॉर्म से रिलेटेड जो जो सब ऑप्शन आपको जो जो सब आएगा वो आपको फिल करना है, डॉक्यूमेंट अपलोड करना है और उसके बाद आपको रिसीविंग मिलेगा। और अब आपको उस रिसीविंग को लेके क्या करना है, तो उस रिसीविंग को लेके जो है आपको कॉलेज में जाके जमा करना है। कॉलेज में जो काउंटर है उस पर जाके आपको इस रिसीविंग को आपको जमा करना होगा। ठीक है दोस्तों, वहीं से आपको पेमेंट भी जमा करना और रिसीविंग भी जमा करना है। लेकिन आपको ये सारा प्रक्रिया होगा, फॉर्म जो होगा, जी हाँ दोस्तों मैं आपको बताता हूँ, एग्ज़ाम फॉर्म जो होगा वो ऑनलाइन ही फिल होगा, लेकिन उसको अगर ऑनलाइन फिल करने के बाद आपको जो उसका रिसीविंग आपको मिलेगा वो रिसीविंग लेके आपको कॉलेज में जाना है एडमि और जो एग्ज़ाम फ़ी होगा वो आपको वहीं पे जमा करना है। ठीक है, तो इस तरह से आपका यह प्रक्रिया पूर्ण होगा। और ज़्यादा जानकारी के लिए आप कंफर्म होना चाहते हैं तो एक बार आप अपना कॉलेज ज़रूर विजिट कर लें। तो आपको जानकारी यही देने वाला हूँ, तो धन्यवाद।